की जा रही है।
जी विशाल, अभी आपके पास आएंगे।
ये भी पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि आनंद गिरी,
इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, महंत नरेंद्र गिरि ने सुसाइड से पहले एक वीडियो भी बनाया था। बड़ी खबर, लगभग 4 मिनट का ये वीडियो था। महंत नरेंद्र गिरि का मोबाइल फोन पुलिस ने जब्त कर लिया है। मोबाइल फोन को फॉरेंसिक टीम को दे दिया गया है। बड़ी खबर, अभी तक सुसाइड नोट का जिक्र हो रहा था, 6 से 7 पन्नों का जो सुसाइड नोट लिखा था। अब उसके बाद एक और नई जानकारी, सुसाइड से पहले महंत नरेंद्र गिरि ने एक वीडियो बनाया था, उस मोबाइल फोन को पुलिस ने जब्त कर लिया है और फॉरेंसिक जांच के लिए दे दिया है। विशाल, बड़ी खबर।
देखिए बिल्कुल महंत नरेंद्र गिरि ने लगभग 3 से 4 मिनट का वीडियो बनाया था सुसाइड से पहले और उस वीडियो को अपने मोबाइल फ़ोन से बनाया था। वो मोबाइल फ़ोन पुलिस ने जब्त कर लिया है, फॉरेंसिक टीम को दिया है, उसे सील कर दिया गया है आगे की जांच के लिए, क्योंकि उसमें कई लोगों के नाम महंत नरेंद्र गिरि ने लिए हैं। इसके अलावा ये बताया है कि आगे इस मठ की जो विरासत है वो कौन संभालेगा उसके बारे में पूरा बताया हुआ है। लेकिन यहाँ पर पुलिस सबसे पहले यही पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखिरकार किस दबाव में महंत नरेंद्र गिरि थे और आनंद गिरि कब हरिद्वार पहुंचे थे, कितने दिन पहले वो प्रयागराज से हरिद्वार गए थे, क्योंकि जैसे ही यह सूचना आई थी कि महंत नरेंद्र गिरि की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो चुकी है, उस वक्त आनंद गिरि ने ज़ी न्यूज़ से सबसे पहले बातचीत करते हुए हत्या की आशंका जताई थी। आनंद गिरि ने ही यह सवाल उठाया था कि इसके पीछे बहुत बड़ी साजिश हो सकती है, इसकी जांच होनी चाहिए। और उसके ठीक बाद, क्योंकि जैसा आशंका जताई जा रही थी, क्योंकि यह पुराना विवाद था, आनंद गिरि सिडनी शहर में कुछ महिलाओं के साथ अमर्यादित व्यवहार के चलते उनको पुलिस ने गिरफ्तार भी किया था, जिससे महंत नरेंद्र गिरि काफी आहत थे। इसके अलावा वो विदेशों में जब घूमने जाते थे वो संन्यास परंपरा का उल्लंघन करते थे। इन सब बातों से आहत होकर, नाराज होकर ही महंत नरेंद्र गिरि ने आनंद गिरि को अपने मठ से बाहर निकाला था।
और साथ ही विशाल, ऐसी भी जानकारी है कि जो पैसा जो भक्तों द्वारा चढ़ाया जाता था वो ये अपने परिवार को भिजवाता था आनंद गिरी।
प्रियंका, देखिए इसमें दो चीज़ें हैं। मेरी जब मई के महीने में ही महंत नरेंद्र गिरि से मुलाकात हुई थी, जब दोनों गुरु और शिष्य के बीच सुलह नहीं हुआ था, तो नरेंद्र गिरि ने मुझे इसी जगह पर यह बताया था कि आनंद गिरि से वो क्यों नाराज़ रहते हैं। उन्होंने मुझे तीन चीज़ें बताई थी। पहला कि आनंद गिरि का जो पूरा नियम है, जो उनका जीवनचर्या है, वो संन्यास परंपरा का उल्लंघन कर रहा है, उनके खिलाफ कई तरह के आरोप लगते रहते हैं। दूसरा, उन्होंने यह बताया था कि जो चंदे का पैसा मिलता है, जो दान का पैसा मिलता है, पैसों में हेराफेरी का आरोप भी आनंद गिरि के ऊपर उस वक्त वो लगा रहे थे, गबन का आरोप लगा रहे थे। इसके अलावा ये भी बता रहे थे कि कैसे उत्तराधिकारी को लेकर एक तरह से जंग यहाँ पर छिड़ी हुई थी कि उनका अगला उत्तराधिकारी कौन होगा। हालांकि महंत नरेंद्र गिरि ने किसी को भी अपना उत्तराधिकारी घोषित नहीं किया था, लेकिन आनंद गिरि एक ऐसे शिष्य के तौर पर महंत नरेंद्र गिरि के साथ थे जो कि यह माना जा रहा था कि ये उनके अगले उत्तराधिकारी होंगे जब कुंभ का यहाँ पर मेला चल रहा था प्रयागराज में। लेकिन उसके बाद से विवाद बहुत ज़्यादा बढ़ता चला गया। जब सिडनी में आनंद गिरी पर केस दर्ज हो गया, उससे महंत नरेंद्र गिरि बहुत परेशान थे 2019 में। और उसके बाद उन्होंने जब अब मठ से बाहर का रास्ता दिखाया आनंद गिरी को, उसके बाद से बहुत ज़्यादा विवाद दोनों के बीच में बढ़ गया था। आनंद गिरी भी महंत नरेंद्र गिरि के बारे में काफ़ी उल्टा सीधा बोलते थे, कई तरह के आरोप लगाते थे। लेकिन अब महंत नरेंद्र गिरि ने किन परिस्थितियों में ऐसा कदम उठाया, यह एक बहुत बड़ा जांच का विषय है।
जी लेकिन विशाल,
इसमें दो तीन